अफगानिस्तान और भारत के लोग एक दूसरे को भाई-भाई का दर्जा देते हैं लेकिन अफगानिस्तान के लोग पाकिस्तान को अपना दुश्मन बताते हैं क्योंकि पाकिस्तान नहीं अफगानिस्तान को बरबात करने के लिए ना जाने कितने आतंकी संगटनों को बनाया उनको बम गोला बारूत दिया इतना है नहीं भारत जो भी मदद अफगानिस्तान को देता है उसकी चोरी भी पाकिस्तान ही कराता है और अब ये तैह हो चुका क अफगानिस्तान की जमीन से पाकिस्तान को भागना पड़ेगा और अब हो भी वही रहा तालिबान ने पाकिस्तान को ठेंगा दिखा दिया जिसके बाद पाकिस्तान अपने विसेश राजदू से इस्तिफा ले लिया और उसे वापस अपने देश बुला लिया जिसके बाद एक बात साफ हो गई कि जिस तालिबान को पाकिस्तान ने बंगोला बारूत दिया वही अब उसे डस रहा चलिए अब जानते हैं आखिर क्यों पाकिस्तान को भागना पड़ा अफगानिस्तान से दरसल पाकिस्तान का कबाईली इलाका अशांत बना हुआ है अगस 2021 के बात से ही इन इलाकों में आतंगवादी गत्विदिया काफी जादा बढ़ गई कई इलाकों में तो आतंगवादियों ने अपने चेक पोश बना लिये तालिबान के साथ पाकिस्तान सरकार की बातचीत भी नाकाम ही रही है इस कारण पाकिस्तानी सरकार ने अफगानिस्तान के लिए अपने विशेज प्रतिनिदी अन्भवी रजनाइक मुहम्मद सादिक का इस्तीफा ले लिया अब जब इस्तीफा ले लिया गया तो गुसे मैं मुहम्मद सादिक ने कहा अफगानिस्तान के लिए पाकिस्तान के विशेज प्रतिनिदी के रूप में करीब तीन साल की सिवा के प्रदान मंत्री और अन्य सभी हिद्धारकों के अभारी हैं मैं अपने कई सयोग्यों की कड़ी मेहनत की सरहाना करता हूं जिन्होंने पाकिस्तान अफगानिस्तान संबंदों को कारगर बनाने के लिए लंबे समय तक काम किया तो हैं पुर्राजदूत ने डॉन.com में इस बा प्रदान मंत्री के विशे साहे के तोर पर साधी का इस्तीफा तत्काल प्रफाउस से स्विकार कर लिया साधी को जून 2020 में मतपूर अफगान पत पर नुक्त किया गया था खैरा पाकिस्तान के लिए अफगानिस्तान से भागना काफी शर्म बरी बात तो है ही क्योंकि पाक पर कबजे के बाद भी पाकिस्तान ने विद्रोईयों के गड़ पंजिसीर पर कबजे में मदद की थी खैर आपका क्या कहना है अफगानिस्तान से पाकिस्तान की वापसी को लेकर कमेंट करकर जरूर बताएं ब्यूर रिपोर्ट भारत तक कर दो कर दो